दोस्तों, आज हम बनाएंगे सर्दियों में बनने वाली बहुत ही खास रेसिपी। सर्दियों में अगर आपने एक बार ये रेसिपी नहीं बनाई तो कुछ नहीं बनाया। तो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही आसान तरीके से रेस्टोरेंट के स्टाइल में हम इस रेसिपी को बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप फ्रेश मटर। सर्दियों में मटर सभी के घरों में आती है और साथ में मखाने लिए हैं। तो एक कप जितने मैंने यहाँ पर मखाने ले लिए हैं और मखाने भी सभी के घरों में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। थोड़े से मैंने यहाँ पर आठ से दस लिए हैं काजू। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में डाल देना है दो ग्लास पानी और पानी में हम यहाँ पर जो हमने मटर को यहाँ पर लिया था तो मटर भी हम इस पानी के अंदर ही डाल देंगे। और साथ में मैं यहाँ पर ले लेती हूँ दो टमाटर। तो बड़े साइज़ के मैंने दो टमाटर यहाँ पर लिए हैं और दोनों टमाटर में हमें इस तरीके से कट लगा देने हैं, जिससे इनका छिलका जो है ना बहुत ही आसानी से निकल जाए। तो बस मैंने टमाटर में कट लगा दिए हैं और अब जो मखाने लिए थे वो भी हम यहाँ पर डाल देते। तो इससे हमने थोड़े से मखाने बचा लिए हैं जो हम बाद में यूज़ करेंगे। अब मखाने के साथ ही हम यहाँ पर काजू भी डाल देंगे। इसको हमें सारी चीज़ों को एक बार हल्का सा बॉयल देना है। तो बस मैंने यहाँ पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से चला दिया है और अब हम इसको ढककर पकाएंगे। बस एक मिनट हम इसको ढककर पका देंगे, जिससे हमारी सारी चीज़ें जो है बढ़िया से पक जाएंगी। और टमाटर को हमें छिलके उतारने तक ही यहाँ पर पका लेना है। तो मटर हमारी पक जाएगी और मखाना भी। तो बस ये हमारा पक गया है और अब मैं यहाँ पर एक स्ट्रेनर में इन सारी चीज़ों को निकाल लेती हूँ। तो बस इसको हम यहाँ पर डाल लेते हैं एक प्लेट के ऊपर। ये प्लेट में हमने इसलिए डाला है क्योंकि अब हमें इन सारी चीज़ों की छटाई करनी है। छटाई करनी है मतलब हमें इन सारी चीज़ों को अलग करना है। बस हमें मटर इसमें छोड़नी है, बाकी मखाना, काजू और टमाटर हमें यहाँ पर निकाल कर अलग कर देने हैं। ये हमने एक साथ ही बॉईल कर लिया था, जिससे कि हमें बार-बार बॉईल ना करना पड़े, इसलिए मैंने सारी चीज़ों को एक साथ बॉईल कर लिया है। तो देखिए मैंने सारे मटर को अलग कर दिया है और अब हम यहाँ पर टमाटर के जो छिलके हैं ना वो निकाल देंगे। देखिए कितने आसानी से हमारे टमाटर के छिलके निकल गए हैं। तो लीजिए टमाटर के छिलके निकालने के बाद अब हम इन सारी चीज़ों को पीस लेना है। तो बस मैंने यहाँ पर टमाटर भी जार के अंदर डाल दिए हैं और मखाना काजू भी यहाँ पर हम इसमें डाल देना है। और अब मैं इसमें ले लेती हूँ थोड़े से लहसुन। तो तीन से चार कली लहसुन के लिए है, एक इंच अदरक का टुकड़ा। इन दोनों को भी हमने जार में डालकर अच्छे से इसका फाइन सा पेस्ट बना लेना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा फाइन पेस्ट बन गया है। थोड़े बहुत कंड रह गए होंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है। तो बस अब हम इसको साइड करेंगे और यहाँ पर मैंने लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा घी ऐड कर दिया है। अब इस घी को मेल्ट करेंगे।
बस घी मेल्ट होने के बाद हम इसमें डाल देते हैं बचे हुए मखाना। मखाने को हल्का सा भून लेंगे, बस आधा मिनट तक ही हमें इसको भून लेना है। बस जैसे ही मखाना और घी के साथ मिल जाएगा ना तो ये सोंधे-सोंधे लगने लगेंगे। हल्का सा सब्जी में डालने के बाद तो हमारे मखाने सॉफ्ट होने ही हैं। तो बस हमने हल्का सा भून लिया है और अब हम इसी कढ़ाई में यहाँ पर मखाना तो भुन गया है, अब हम कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल इसमें डाल दिया है। ऑयल कढ़ाई हमारी गर्म थी तो ऑयल भी जल्दी गर्म हो गया है, तो थोड़ा सा जीरा डाला है। अब इसमें काली मिर्च, छोटी इलायची, दालचीनी और यहाँ पर तेज पत्ता ले लिया है और साथ में एक बड़ी इलायची को भी तोड़कर डाल देंगे। तो इसको हमें बहुत हल्का सा भून लेना है। तो बस मैंने प्याज को, उसको मसालों को हल्का सा भून लिया है और दो मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने यहाँ पर बारीक कट करके डाल लिया है। प्याज को हमें कोई भी पीसना नहीं है, बस हम बारीक काट कर ही यहाँ पर ऐड कर देंगे और इसको हमें अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेना है। तो बस ये देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो गई है, अभी हम इसको और भूनेंगे। जब तक ये प्याज भून रही है तब तक हम एक काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच भरकर लिया है धनिया पाउडर, साथ में आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है और एक चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर ले रही हूँ और एक चम्मच ही किचन किंग मसाला। आप कोई भी मसाला यहाँ पर ऐड कर सकते हो, जो भी आपको पसंद है। आप इस तरीके से इसमें पानी डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। तो बस ये मसाला हमारा तैयार है और यहाँ पर देख सकते हैं कि प्याज हमारी काफ़ी हद तक भुन गई है। तो इसको अभी हम थोड़ा-सा और भून लेते हैं। प्याज जो है हमारी जितनी ज़्यादा अच्छे से भुनेगी ना, मसाले में टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो बस अब मैं यहाँ पर पानी में डला हुआ जो मसाला था वो मैं इसमें डाल देती हूँ। आप मसाले को टमाटर से पहले कढ़ाई में ऐड करिए, प्याज के साथ बहुत ही अच्छे से ही मसाला भुन जाता है और बहुत ही बढ़िया इसका कलर भी आता है। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा मसाला भुन रहा है। साथ में मैं इसमें नमक भी ऐड कर दूंगी, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लीजिएगा। तो बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और थोड़ा-सा मैं इसमें पानी डालकर मसाले को अच्छे से भून लूँगी। ये देखिए मसाले का कलर भी बढ़िया सा आ रहा है और अब हम इसको थोड़ा-सा हल्का-सा पका देंगे। तो बस इस तरीके से मैं इसको छोड़ देती हूँ जिससे हल्का सा पक जाए। तो मैं मीडियम लो फ्लेम पर ही मैं मसाले को पका रही हूँ। देखिए कितना बढ़िया इसका कलर भी आ गया है और अब बस हम इसको एक बार फिर से चला देंगे। अब जो मसाला हमने यहाँ पर तैयार किया था मखाना और जो हमने काजू इसमें पीसा था उसको भी इसके साथ ही ऐड कर देंगे। इससे क्या है, हमारी ग्रेवी जो है ना बहुत ही थिक और अच्छी मतलब रेस्टोरेंट के स्टाइल में हमारी ग्रेवी बनकर तैयार होगी। रेस्टोरेंट में जो लोग होते हैं जो वो इस तरीके से ही बनाते हैं, उनके मसाले बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं, इसलिए उनकी सब्जियाँ ऐसी लगती हैं। तो देखिए मैंने इसको भी डालने के बाद हल्का सा आधा से एक मिनट हम इसको भी पकाएंगे, इससे ये भी बहुत ही अच्छे से पक जाए। और अब जो हमने मटर बॉईल करके छोड़ी थी वो भी हम इसके अंदर डाल देते हैं। तो मटर हमारी यहाँ पकी हुई है। अगर आपकी मटर हल्का मतलब कम पकी है तो आप इसके साथ भी इसको पका सकते हैं। तो बस इसको भी हमने मिलाकर छोड़ दिया है, थोड़ा सा इसको भी पका देंगे। तो ये देखिए अच्छे से ये भून चुका है। तो बढ़िया से हमने एक से डेढ़ मिनट इस मसाले को भी अच्छे से पका लिया है। आप हल्का-हल्का इसको चलाते रहिए वरना ये तली में लग जा लग सकता है। तो बस मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पानी। आप पानी को अपने हिसाब से यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। आप कम या ज़्यादा जितना भी आप इसमें पानी डालना चाहते हो आप उसी हिसाब से, थोड़ा सा पतला या गाढ़ा रखना चाहते हो तो आप इसमें उसी हिसाब से पानी डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक कटोरी पानी डाल दिया है और अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही हल्का सा पकने देंगे, जिससे जो मटर है वो हल्की सी होगी तो ये पक जाएगी। और साथ में मैं मखाने भी इसमें ऐड कर देती हूँ। तो बस आधा मिनट हम और मखाने को ऐड करने के बाद इसको हल्का सा पका देंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अगर पसंद नहीं आया तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। तो बस ये देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दिया है। अगर आपके पास धनिया पत्ती है तो वो भी आप इस स्टेज पर डाल सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स इस रेसिपी को सर्व करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताइए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।